तो आगे बात करते हैं श्रेया, हम लोग देखते हैं इसके अंदर Microeconomics क्या होता है और Macroeconomics क्या होता है। Microeconomics एक ऐसी ब्रांच होती है इकोनॉमिक थ्योरी की जो कि एक इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स होते हैं। देखना, इंसानों की सिर्फ बात नहीं हो रही, मतलब एक इंडिविजुअल की बात नहीं हो रही है, एक एक पर्सन की बात नहीं हो रही है। यहां पर इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स के साथ डील करा जाता है Economy में, उनके इकोनॉमिक बिहेवियर को समझा जाता है। यानी कि एक पर्टिकुलर, देखो यहां से, एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल हाउस होल्ड है, मतलब एक पर्टिकुलर कोई परिवार है, परिवार है, आपका परिवार, मेरा परिवार, वहां पर लोगों की इनकम कितनी है, मतलब पापा कितना कमा रहे हैं, मम्मी कितना कमा रही है, भाई कितना कमा रहा है, मैं कितना कमा रहा हूं, इन सारे लोगों की इनकम को कैलकुलेट करना। बात सिर्फ इनकम की भी नहीं है, खर्चा कितना होता है, कि लोगों की डिमांड्स क्या है उस फैमिली के अंदर। ये हो गया क्योंकि हम एक ही परिवार की बात करें तो इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट। अब ऐसी कोई भी एक इंडिविजुअल फर्म, इंडिविजुअल इंडस्ट्री या एक पर्टिकुलर कमोडिटी का प्राइस, लेकिन क्या आप ऐसा एक गुड को अगर आप ले लो, एक फर्म को ले लो, एक इंडस्ट्री को ले लो, एक घर परिवार के खर्चों को ले लो, उनकी इनकम को ले लो, इससे आपको आइडिया लग सकता है कि पूरे देश में लोग लोगों की अर्थव्यवस्था कैसी होगी, उनकी लाइफ कैसी होगी। सिर्फ ऐसे इंडिविजुअल यूनिट्स को स्टडी कर करके पता लग सकता है क्या? पॉसिबल नहीं है। तभी तो ये वाली जो Economics है, क्या मैं इसको नैरो Economics कह सकता हूं? बहुत छोटे लेवल पे बात हो रही है यहां पर, और मैं इससे बड़ी पिक्चर को तो पता लगा नहीं सकता। तो in other words, it studies the economic behaviour of individual decision making units of an economy like buyers and sellers in an economy. लेकिन ये बायर्स एंड सेलर्स बहुत, मतलब या जब हम इकोनॉमिक Microeconomics की बात करते हैं तो बहुत हम छोटे लेवल पे इनकी बात करते हैं, इससे कोई हमें एक ब्रॉडर लेवल की पिक्चर पता नहीं लगती है। तो Microeconomics जो है, it tries to find out कि कैसे प्राइजेस जो है गुड्स और सर्विसेज के ये मार्केट के अंदर डिटरमाइन होते हैं। तो Microeconomics ये चीज पता लगाने की कोशिश करता है कि कैसे गुड्स और सर्विसेज के जो प्राइस है मार्केट के अंदर डिटरमाइन होते हैं। अब मार्केट के अंदर गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस डिटरमाइन होते ही कैसे हैं? क्योंकि आप कोई भी, मतलब सेलर उतना ही आपसे चार्ज कर सकता है जितना कंज्यूमर जो है वो विलिंग है पे करने के लिए, राइट। Economy में गुड्स के सर्विसेज के प्राइस बायर्स और सेलर्स के संगम से बनते हैं, है ना। Thus instead of studying economic forest as a whole, economic forest मतलब पता है कि यहां पर किसको बोला जा रहा है? Macroeconomics को, जो कि बहुत बड़े लेवल पे बात कर रही है। It look at its individual parts, individual trees. यानी कि अगर आप एक एक पेड़ की बात कर रहे हो एक जंगल में जाकर तो वो क्या है? Microeconomics. और पूरे जंगल की बात कर रहे हो तो वो क्या है? Macroeconomics. तो माइक्रो इकोनॉमिक थ्योरी को याद रखना चाहिए, इसको प्राइस थ्योरी भी बोला जाता है।
इसको प्राइस थ्योरी भी बोला जाता है। और यहां पर अगर आप आओगे Macroeconomics को बोला जाता है theory of income and employment, ये मैक्रो को बोला जाता है theory of income and employment. Micro को बोला जाता है प्राइस थ्योरी। क्यों? इसका प्राइमरी कंसर्न जो है इस इकोनॉमिक थ्योरी की ब्रांच का, मतलब माइक्रो इकोनॉमिक थ्योरी की ब्रांच का, it is primarily concern with determination of prices. किसके प्राइसेस? इंडिविजुअल कमोडिटीज के एंड इंडिविजुअल फैक्टर्स के। इंडिविजुअल फैक्टर्स मतलब वही Factors Of Production, Shreya, land, labour, capital और Enterprise. क्योंकि देखो ना, ये इंडिविजुअल फैक्टर्स कैसे हुए यार, आप कोई बिजनेस चला रहे हो पंजाब के अंदर, वहां पर Land, Labour, Capital का खर्चा अलग होगा एज कंपेयर टू अगर मैं कोई बिजनेस चला रहा हूं मध्य प्रदेश के अंदर, तो अगर मैं वहां पर अपने जो इनपुट का खर्चा है वो बहुत ज्यादा कंट्रोल कर पा रहा हूं, Factors Of Production का खर्चा बहुत ज्यादा कंट्रोल कर पा रहा हूं, तो I will be more profitable as compare to वो पर्सन जो कि Land, Labour, Capital के ऊपर ही बहुत ज्यादा पैसा उसका खर्च हो रहा है, है ना। तो इंडिविजुअल गुड्स के प्राइसेस कितने हैं, कमोडिटीज के प्राइसेस कितने हैं, Factors Of Production के प्राइसेस कितने हैं, and this is how relative prices of goods like wheat, cloth, shoes, pens, thousands of other goods are determined. अब ये कैसे होता है कि रिलेटिव प्राइस, मतलब रिलेटिव का मतलब जान रहे हो ना कि as compare to other goods, उस कैटेगरी, मतलब वीट जो है, जो गेहूं है, जो आटा है, वो अलग अलग ब्रांड का कितने रेट पर अवेलेबल है, अलग अलग कपड़े अलग अलग ब्रांड के कितने रेट पर अवेलेबल है, अलग अलग ब्रांड के जूते, अलग अलग ब्रांड के पेन्स, क्योंकि उनका खर्चा, जैसे कि मैंने अभी आपसे बोला ना कि मध्य प्रदेश के अंदर एक business setup as compare to Punjab के अंदर जो एक बिजनेस सेटअप है, वो दोनों का खर्चा अलग अलग हो सकता है। उसके बेसिस पर आप कम से कम अपने गुड का इतना प्राइस तो रखोगे ना कि आपको कम से कम जो कॉस्ट आपने बियर करी उसको प्रोड्यूस करने में वो निकल जाए, आप ताकि एक नेट प्रॉफिट में रहो, है ना। तो सिमिलरली how prices और remuneration of factors of production. अब remuneration of factors of production क्या होता है? Factors Of Production की जो कॉस्ट होती है, जो सैलरीज होती है उनकी, जैसे land, labour, capital, enterprise. Land से क्या आता है? रेंट। Labour को क्या मिलती है? वेजेस। Capital से इंटरेस्ट, और एंटरप्रेन्योर को क्या जाता है? प्रॉफिट। ठीक है, ये डिटरमाइन होते हैं Microeconomics से। तो examples of microeconomics variables are individual की इनकम, इंडिविजुअल का कंजम्पशन लेवल, एक पर्टिकुलर कमोडिटी की डिमांड, एक पर्टिकुलर कमोडिटी की सप्लाई, गुड्स की प्राइस प्राइस कैसे डिटरमाइन होते हैं, आउटपुट ऑफ अ फर्म, ये सब चीजें। तो सेंट्रल प्रॉब्लम जो है Microeconomics की वो क्या है? रिसोर्सेज कैसे एलोकेट करे जाते हैं। मतलब जो हम बात करते हैं ना श्रेया, देखो आज क्लियर हो जाएगा आपको, what to produce, how to produce and for whom to produce, ये श्रेया Microeconomics का पार्ट है।
ये Microeconomics का पार्ट है because हाँ अलग अलग बंदा अलग अलग सेक्टर में वही तो डिसाइड करेगा कि what to produce, how to produce and for whom to produce. भाई आपकी कंपनी ये डिसाइड करती है श्रेया कि what to produce, how to produce और whom to produce, whether you are creating good, whether you are creating services. आपका कंपनी का फंडा what what how and for whom to produce ये बहुत अलग होगा एज कंपेयर टू एक किसान जो कि अपने खेत में अनाज प्रोड्यूस कर रहा है। वो उसका कॉल है और आपकी कंपनी का अपना एक पर्सनल कॉल है कि उनको क्या करना है, what to produce, how to produce और फॉर हुम टू प्रोड्यूस, किसको बेचनी है अपनी सर्विस अपने गुड्स। और इसी के साथ साथ आपको पता है फिर प्राइस भी डिटरमाइन होता है, फिर प्राइस भी डिटरमाइन होता है, बताओ। ठीक है, तो सब्जेक्ट मैटर क्या है Microeconomics का? It deals with product pricing, factor pricing and welfare economics. मतलब ये जो प्रोडक्ट प्राइसिंग है, अलग अलग प्रोडक्ट्स का प्राइस कितना है, फैक्टर प्राइसिंग उस गुड को प्रोड्यूस करने में जिन तीन चीजों का, वैसे तो चार चीजें ही होती है लेकिन जनरली तीन चीजों का जो सहयोग रहा है, Land, Labour, Capital और Enterprise, इसके कितने पैसे आपको देने पड़े। और वेलफेयर Economics के economics is the subject of welfare, मतलब ये कितना इसका स्कोप है कि इन इतना कुछ करके कि जो एक प्रोडक्ट का जो प्राइस है, फैक्टर Of Production का जो प्राइस है, उससे कितने लोगों की वेलफेयर जो है वो डिसाइड हो पा रही है। ठीक है, ठीक है, तो स्कोप क्या है Microeconomics का? Microeconomics deals with theory of demand, जिसको हम लोग कहते हैं theory of consumer behaviour, theory of production जिसको हम लोग कहते हैं theory of supply, theory of price determination के प्राइस कितना होगा गुड्स का, and theory of factor pricing, मतलब जो Factors Of Production है ना, तो फैक्टर प्राइसिंग पता है किसे कहा जाता है? रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट और प्रॉफिट, क्योंकि इसके सामने क्या होता है, रेंट के सामने land, wages, land, labour, interest, capital, profit, entrepreneur. Theory of production मतलब थ्योरी, हाँ देखो theory of demand, consumer behaviour, क्योंकि डिमांड हमेशा कंज्यूमर करेगा। थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन प्रोड्यूसर जो होगा वो सप्लाई करेगा। अब जब डिमांड क्रिएट हो गई, सप्लाई हो रही है, तो भाई एक प्राइस भी तो निकल कर आएगा कि भाई मैं इतने पे खरीदना चाह रहा हूँ, देना तो दो वरना मैं चाह रहा हूँ। तो भाई प्रोड्यूसर कहेगा मैं तो नहीं दे रहा, मत दे भाई, अब तेरा गुड बिक ही नहीं रहा, तू अपने आप कम करेगा प्राइस। ठीक है, तो प्राइस ही डिटरमाइन होता है। और उसके बाद भाई वो प्राइस एक हद से ज्यादा कम नहीं कर सकता, एक हद से ज्यादा ज्यादा नहीं कर सकता, क्योंकि ज्यादा करेगा तो खरीदेंगे नहीं लोग। अगर कम कर देगा बहुत ज्यादा, भाई उसका प्रॉफिट कैसे निकलेगा? क्योंकि उसने जो गुड को बनाने के लिए Land, Labour, Capital और Enterprise पे जितना खर्चा करा, एंटरप्रेन्योर तो हालांकि वो खुद है, तो वो अपनी पैसे भी तो निकालेगा कि उसने जितना भी रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट, प्रॉफिट के ऊपर जो खर्चा करा है, प्रॉफिट को हटाओ, रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट जो उसने दिए हैं, एटलीस्ट उससे ज्यादा तो उसकी कमाई हो जाए। उसको एक गुड को प्रोड्यूस करने में फिफ्टी रुपीज का खर्चा आया, वो अपना गुड या तो फिफ्टी में बेच ले, नो प्रॉफिट नो लॉस, लेकिन एटलीस्ट वो कोशिश कर रहा है कि भाई मैं फिफ्टी वन पे तो बेचूं, कम से कम नेट प्रॉफिट में तो रहूं।
लॉस में उसको कब बेचना पड़ता है? जब कोई खरीदने को तैयार हो ही नहीं रहा इतना ज्यादा। तभी तो हर एक प्रोड्यूसर श्रेया कोशिश करता है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है हमेशा गुड की कम आए, क्योंकि वरना फिर मैं मार्जिन निकालने के चक्कर में मुझे गुड महंगा करना पड़ेगा और राइवल जो फर्म्स हैं वो फिर सस्ते पे बेच देंगे क्वालिटी के साथ, तो मेरा गुड तो कोई बाय ही नहीं करेगा, राइट। तो what is economics all about? Economics is all about making choices in the presence of scarcity. मतलब देखो, किल्लत तो हमेशा रहेगी गुड्स की चाहे इनकम की। अब वो आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन से गुड्स लेकर आने हैं और कौन से गुड्स को सेक्रीफाइस करना है, because यहां पर रोकने वाली चीज क्या है? आपकी इनकम आपको, एज वेल एज Economy के अंदर रिसोर्सेज कितने अवेलेबल हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? आपको एक ऐसी बास्केट ऑफ गुड्स अपने लिए बनानी है, आपको एक ऐसी मतलब चॉइस क्रिएट करनी है कि भाई हर चीज स्केर्सिटी की बेसिस पर चल रही है। अब हर चीज क्या, आपकी इनकम स्केर्स है, लिमिटेड है, गुड्स भी लिमिटेड है, वो भी स्केर्स है, ठीक है। अब यहां पर आपको उनमें से एक प्रिसाइज बास्केट चुननी है कि भाई मेरी इनकम के हिसाब से मुझे यही गुड्स चाहिए, क्योंकि मेरी इनकम मुझे यही अलाउ कर रही है और Economy के अंदर गुड्स भी इतना ही अवेलेबल है। तो Microeconomics जो है, it refers mainly to the analysis of scarcity and choice problems which is facing a single economic unit like producer और कंज्यूमर। मैंने आपको बोला ना अभी, जैसे प्रोड्यूसर क्या कोशिश करेगा श्रेया कि मुझे जो एक गुड को प्रोड्यूस करने की जो लागत आए वो कम से कम आए, ताकि मैं उतना मार्जिन निकाल के अपना प्रॉफिट निकाल सकूं, वरना मुझे गुड के प्राइस हाई करने पड़ेंगे। जब गुड के प्राइस हाई करने पड़ेंगे, पता चला कंज्यूमर वो माने ही ना, उसकी डिमांड मेरी सप्लाई के साथ मैच ही ना हो, और फिर अल्टीमेटली होगा क्या, साल के एंड में मुझे अपनी इन्वेंट्री, अपने स्टॉक्स, अपने गोडाउन के माल को क्लियर करने के लिए मुझे ना चाहते हुए भी सेल पे गुड लगाने पड़ेंगे, और वो मेरे लिए होगा एक लॉस वाली सिचुएशन। तो मैं पहले ही ऐसी बेवकूफी ना करूं कि मैं महंगे रेट पे उसको प्रोड्यूस कर रहा हूं। अब क्योंकि हर एक जो इकोनॉमिक यूनिट है, फिर चाहे वो हाउस होल्ड हो, चाहे वो फर्म हो, चाहे वो सरकार हो, स्केर्सिटी ऑफ रिसोर्सेज की दिक्कत तो हर कोई फेस करता है। करता है कि नहीं करता? सरकार भी तो फेस करती है कि नहीं करती है? सरकार कैसे फेस करती है? अच्छा चले पहले मुझे ये बताओ, हाउस होल्ड कैसे फेस करता है? भाई इनकम जो है अभी इतनी है, अब कोई एक्स्ट्रा सामान लाना है, बच्चों ने कुछ डिमांड करी वो नहीं आ पा रहे क्योंकि अभी इतनी इनकम नहीं है। फर्म कैसे फेस करता है? मान लो फर्म के पास इनकम है, पीछे से माल ही प्रोड्यूस नहीं हो पा रहा है, रॉ मटेरियल वाला आ ही नहीं रहा है। एक शुगर मिल है, एक शुगर मिल है, उसको तो सिर्फ यही करना है ना, गन्ने उसकी फैक्ट्री में आएंगे श्रेय और चीनी बनानी है उसने। लेकिन क्या होगा अगर गन्ने की फसल उस साल बर्बाद हो गई तो उस क्रॉपिंग सीजन में? अब लिमिटेड गन्ने बचे हैं, लिमिटेड शुगर केन बचे हैं, फार्मर्स भी अकड़ दिखाएंगे कि नहीं दिखाएंगे कि सर जी अब लिमिटेड गन्ने रह गए हैं, उतने तो थे ही नहीं, अब हम तो इतने इतने रेट पे बेचेंगे आपको। वहां पर काम आता है, याद है श्रेया, पहले से जो डीलिंग हो जाती है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस के कॉन्ट्रैक्ट्स, कि पहले से डिसाइड कर लो कि तुम हमें इतने ही रेट पर दोगे, चाहे फ्यूचर में कोई भी रेट हो उसका, याद है कौन, याद है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस वाले जिनकी एक डेट होती है। तो it faces the problem of scarcity of resources, मतलब ये चाहे हाउस होल्ड हो, हाउस होल्ड हो, फर्म हो। और गवर्नमेंट कैसे फेस करती है स्केर्सिटी को? भाई गवर्नमेंट ने सबको रिसोर्सेज बांट दिए श्रेया, ठीक है। अब वो रिसोर्सेज सरकार के पास खुद और भी तो होने चाहिए, अगर और लोगों को बांटने रह गए अगर वो रिसोर्सेज, और हो सकता है वो रिसोर्सेज सरकार के पास और ज्यादा अवेलेबल ही ना हो। सरकार के रिसोर्सेज हमेशा गुड्स की फॉर्म में नहीं, सरकार के रिसोर्सेज पैसों की फॉर्म में भी हो सकते हैं। सरकार ने एक स्कीम के तहत फायदा ये एक वादा करा है लोगों से कि जो भी स्कूल में जो बच्चियां जाती हैं उनको एक साइकिल, एक लैपटॉप, एक मोबाइल फोन मिलेगा पढ़ने के लिए और स्कूल में जाने के लिए। अब ये भी तो हो सकता है कि पीछे से वो जो मोबाइल फोन कंपनी है जिसने सरकार के साथ कोलैबोरेशन करी थी, या जो साइकिल वाली जो कंपनी है, उनके पास इतना लोहा, इतना प्लास्टिक है, ये सब आ ही नहीं रहा हो, बताओ, ये सब आ ही ना रहा हो। तो therefore every unit has to make choices for the best utilization of the available resources. ये आपको डिसाइड करना है कि आपकी इनकम या फिर रिसोर्सेज कितने अवेलेबल है, उसके बेसिस पर आपका बेस्ट डिसीजन क्या होगा श्रेया, आपको कौन सी basket of goods and services चाहिए। ये Microeconomics है। तो Microeconomics जो है it deals with the problems of choice at the individual level and the principles behind such choices, के मतलब आपने जो कैटेगरी चुनी है जो गुड्स एंड सर्विसेज की, वो आपने किसके बेसिस पर चुनी है। या तो हो सकता है हम आगे चलकर पढ़ेंगे, एक और फैक्टर होता है इनकम के अलावा, जब आप इनको इनकम को भूल जाते हो और वो गुड आप फिर भी चाहते हो, बताओ क्या हो सकते हैं ऐसे दो फैक्टर या दो तीन फैक्टर जो भी आपके दिमाग में आ रहे हैं। मतलब मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं, अभी तो आप अपनी इनकम को देखते हुए कैटेगरी सेलेक्ट कर रहे हो ना basket of goods and services की, आप इनकम को साइडलाइन कर दे रहे हो, लेकिन फिर भी आप अपना basket of goods and services को क्रिएट कर रहे हो। Very good Giffen goods. लेकिन मैं आपको एक इजी तरीका बताता हूं। एक तो होगा श्रेया, सबसे बड़ी बात आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंस, आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंस। मजदूर आदमी अगर कोई है, मान लो कोई भी पर्सन है, उसकी दिहाड़ी कितने से कितने कम की हो, लेकिन अगर उसको सिगरेट या बीड़ी पीने की आदत लगी है तो सरकार के श्रेया मतलब वो मतलब सरकार तो ऑब्वियसली बात है हेल्प नहीं करेगी, कोई सब्सिडी देगी सरकार इन सब चीज़ों पे कि मजदूर है तो उसको बीड़ी पिलानी है या दारू पिलानी है, क्वार्टर पिलाना है। लेकिन श्रेया बात ये होगी कि आ, वो दस रुपये या बीस रुपये रोज के डेली का खर्चा करेगा ही करेगा इस चीज़ के ऊपर, मदिरा पीने के लिए या धूम्रपान करने के लिए करेगा ही करेगा, क्योंकि उसकी इनकम अलाउ नहीं कर रही उसे, लेकिन फिर भी आदत लगी हुई है। और दूसरा क्या, अगर बहुत अमीर लोग हैं उनको फर्क नहीं पड़ता कि गुड के रेट कितने क्या हैं, वो हमेशा जो आ, लग्जूरियस आइटम होंगे, जो फैशनेबल गुड्स होंगे, या फिर जो शोशाबाजी वाली जो चीजें होंगी या लिमिटेड एडिशन की जो चीजें होंगी, उसे इंडिविजुअल सीक करेगा, पक्का करेगा कि नहीं करेगा? ठीक है। तो Microeconomics जो है deals with the problem of choice at the individual level and the principles behind such choices. Likewise society जो है उसको भी सेम प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है चॉइस की, because resources are scarce in nature, scarce in nature in comparison to its unlimited wants. Human wants are unlimited and resources to satisfy those wants are scarce in nature. तो सोसाइटी के पास तीन प्रॉब्लम आ जाती है चॉइस की, चॉइस एलोकेशन की, what to produce, how to produce and for whom to produce. इसको हम लोग कहते हैं choice in allocation of resources, क्योंकि सोच समझ के फिर आपको ये सिलेक्ट करना है ना, आप क्या प्रोड्यूस करोगे, कैसे प्रोड्यूस करोगे, आपकी इनकम क्या आपको अलाउ कर रही है कि आप अपनी इंडस्ट्री को Labour इंटेंसिव बनाओ या तो वेरी गुड ब्रिलियंट। और Capital इंटेंसिव में क्या होता है, ज्यादातर यूज किसका होता है? मशीन्स का, मतलब मशीनरी का, टेक्नोलॉजी का, इसका ज्यादा यूज होता है। लेकिन हर किसी की इनकम वो अलाउ करेगी क्या उसको? बिल्कुल नहीं। ठीक है, अब देखो ना, जूस की दुकानें जैसे दो तरह की होती है, आपने देखा होगा। देखो एक ना मौसमी जो जूस बेचते हैं वो ठेले वाले भी बेचते हैं, और लोग मतलब ये सोचते हैं कि ज्यादा ये प्योर बना रहा है, आंखों के सामने बना रहा है, पानी नहीं मिला रहा, वो ठीक है। लेकिन जिसको लोग जो ज्यादा प्योर समझ रहे हैं, मैं बंदे की बात नहीं कर रहा, वो बेचारा मजबूरी का मारा है, वो टेक्नोलॉजी अफोर्ड नहीं कर सकता। अगर वो कर सकता वो भी एक जूस कॉर्नर खोलकर बैठा होता आराम से, जहाँ मिक्सी चलाई, ये चलाई, वो चलाई, और आराम से हैंड ब्लेंडर वगैरह करके शेक बनाया और फटाफट से जूस निकल गया ऑटोमेटिकली, है ना। वो हाथों से मशीन को मतलब कर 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 खर खर करके इसलिए चला रहा है because उसके पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है। He is relying more on labour intensive as compare to juice corner जिनके पास Capital इंटेंसिव मशीनरी है, है ना। वहां पर जो Labour रखे गए हैं वो सिर्फ इसलिए कि कस्टमर से ऑर्डर ले लो उसका और उसको शेक बनाकर दे दो। लेकिन यहां पर क्या है, इसको खुद ही सब कुछ करना है। डिस्पोजल के ग्लास भी खुद ही लेने हैं, मौसमी भी खुद ही छीलनी है, बनाना भी जूस खुद है, जल्दी जल्दी सब कुछ करना है और फटाफट से वो जूस रेडी करके देना है। उसके बाद चलिए हम बात करते हैं Macroeconomics की। Macroeconomics इकोनॉमिक थ्योरी का वो पार्ट होता है जो कि Economy को स्टडी करता है इन इट्स टोटलिटी और एज अ होल। तो यहां पर हम लोग जो बात करते हैं वो श्रेया ब्रॉड इकोनॉमिक एग्रीगेट्स की बात करते हैं, मतलब ब्रॉडर लेवल पर। हम लोग यहां पर अभी क्या बात कर रहे थे, यहां पर देखो इंडिविजुअल के इनकम की Microeconomics में, तो यहां पर हम लोग क्या किसकी तरफ शिफ्ट हो जाते हैं, National Income. हम लोग Microeconomics में बात करते हैं इंडिविजुअल के एम्प्लॉयमेंट की, यहां पर हम लोग बात करते हैं, मैंने आपको बताया था जब कॉम्बिनेशन बोलना Microeconomics में, मैंने आपको एक बात बताई थी सीबी सचदेवा में कि हम लोग क्या वर्ड यूज करते हैं, एग्रीगेट, याद है, aggregate demand, aggregate supply, totality को बोला जाता है। तो एग्रीगेट एम्प्लॉयमेंट का सारा हम लोग लेते हैं यहाँ पर। जर्नल प्राइस लेवल, वहां पर हम लोग किसकी बात कर रहे थे, इंडिविजुअल प्राइस लेवल की।
यहां पर हम लोग बात उधर बात करते हैं Microeconomics में इंडिविजुअल कंजम्पशन की, यहाँ टोटल कंजम्पशन, वहां पर इंडिविजुअल इन्वेस्टमेंट, यहाँ एग्रीगेट इन्वेस्टमेंट। तो Economy के जो एग्रीगेट्स होते हैं, और एग्रीगेट्स क्या होते हैं, जब भी हम Economy को देखते हैं एज अ होल या इन, बताओ बताओ पूछो, वही तो वही तो बता रहा हूं, प्राइस डिटर्मिनेशन की बात कर रहा है ऑफ इंडिविजुअल कमोडिटीज ओनली या इंडिविजुअल Factors Of Production. किसकी किसकी बात कर रहे हो, किसमें? हाँ वो आप डिसाइड करोगे यस कि आप किस प्राइस लेवल पर अपने गुड का वो प्राइस जो रखना चाह रहे हो। लेकिन <clears throat> national level पे जब हम ये बात करते हैं तो हम ये बात करते हैं यहां पर आपको भाई साहब इंडिया के अंदर ये वाला गुड मिल जाएगा इस प्राइस रेंज से लेकर इस प्राइस रेंज तक। आपकी देखो माइक्रो मैक्रो का फर्क समझो। जब मैं आपकी दुकान पर आया, आपने कहा भाई साहब ये गुड इतने प्राइस का है, अगर आप इतनी क्वांटिटी ले लेते हो तो हम आपको इतना लगा देंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं उस गुड का प्राइस देखना चाहूं ओवरऑल इंडिया के लेवल पर, ठीक है, तो मुझे अलग अलग प्रोड्यूसर भी मिलेंगे बहुत ज्यादा। तो इंडिया के लेवल पर मैं कह दूंगा कि भाई उस गुड उस गुड का जो प्राइस रेंज है वो इतने से लेकर इतने तक का मिल जाता है आपको अलग अलग ब्रांड का। जैसे हमारे देश में एक मिल्क है, मिल्क की कोई एक प्रोडक्शन यूनिट है, मान लो कि श्रेया हमने कोई अपना डेयरी का जो है बिजनेस स्टार्ट करा, पनीर दूध दही और ये सब छाछ वगैरह हम लोग बेच रहे हैं, खीर वगैरह बेच रहे हैं, जो भी चीजें मतलब जो भी एक्स वाई जेड चीजें होती हैं, हमने वहां पर उसको रख रखा है कि भाई हम तो सेवेंटी का देंगे क्योंकि हम तो प्योर बना रहे हैं, फुल क्रीम बना रहे हैं, हमारे कोई पानी नहीं मिलता, भैंस देखो तबेले में सामने है, अभी ग्वाला दूध निकाल रहा है और आपको यहाँ पर बांट देगा, कोई पानी की मिक्सिंग नहीं है, कोई मलाई नहीं है, मतलब कोई वो मिक्सिंग नहीं है, कोई पानी वानी कुछ नहीं मिलाया गया। तो लोग कहेंगे आपसे हम मदर डेयरी का ले रहे हैं, वो तो सिक्सटी सिक्स का दे रहा है, आप चार रुपये महंगा दे दो, हम कहेंगे आप वहां से ले लो, आपको पता है कि पीछे क्या चल रहा है, हम तो आपको आंखों के सामने से निकाल कर दे रहे हैं। ये तो हो गया जो हमारे उधर फार्म पर आया है वो सत्तर रुपए का दूध लेकर जा रहा है, ये तो हो गया हमने इंडिविजुअल प्राइस का रखा है। हमारे देश में Amul, Mother Dairy, Patanjali, D M S का दूध, कंट्री डिलाइट, इन सबको मिक्स करके अगर आप बोलो तो price range sixty to seventy के बीच में जनरल प्राइस लेवल है। पहले वाले केस के अंदर जो हमारे फार्मलैंड पर आ रहा था श्रेया, वो है एक इंडिविजुअल प्राइस लेवल, हम सत्तर से कम नहीं देंगे, आपको नहीं पसंद है आप मदर डेयरी की थैली जाकर ले आओ, हम नहीं दे पाएंगे। हम बहुत मेहनत करते हैं, हमें गोले वगैरह का पैसा निकालना पड़ता है, ये सफाई करवानी पड़ती है, रोज गोबर वगैरह यहाँ से उठवाना पड़ता है, गाय भैंसों का तबेला साफ करवाना पड़ता है, हम सत्तर का ही इसको देंगे। वो कहेगा देसी घी आप कितने का दे रहे हो, हमने कहा हजार रुपए किलो। वो कहेगा मदर डेयरी वाले तो साढ़े छह सौ किलो, किलो का दे रहे हैं। हमने उनसे कहा कि हमारा देसी घी ज्यादा मोटा है, गाढ़ा है, दाने वाला है, जम जाता है। देसी घी की खास बात है सर्दियों में जम जाता है। हम उनसे कह रहे हैं कि आप बाहर से जाकर ले आओ, वो देखो वो जमेगा नहीं, उन्होंने पक्का कुछ ना कुछ प्रिजर्वेटिव मिला रखे हैं।
हम आपको सामने मिलाकर जो ये पूरे का पूरा हम कढ़ाई में जो मलाई को कर करके ये जो देसी घी बना रहे हैं, हम आपके सामने आप हम इसको दे रहे हैं। हमें मेहनत ज़्यादा लगती है, हमारा प्योर है, हमें विश्वास है, और हम फुल क्रीम दूध से, मलाई वाले दूध से उसकी क्रीम, उसकी जो है मलाई निकाल निकाल के हम ये घी बना रहे हैं। तो हम तो आपको ये इतने का ही देंगे हज़ार रुपये का। अगर आपको अपने साढ़े तीन सौ रुपये बचाने हैं, प्रिजर्वेटिव वाला यूज़ करें तो आप चले जाओ। जैसे कई लोग होते हैं श्रेया, वो ना थैली वाला दूध नहीं मंगवाते, वो जो शाम को ग्वाला आते हैं सोसाइटी में, तो सब लोग अपने अपना डोलू लेकर पहुंच जाते हैं दूध लेने के लिए, क्योंकि उनको विश्वास होता है कि जो फार्म Land से, मतलब जहां पर भी भैंस का तबेला है, वहां उस तबेले से जो दूध आ रहा है, ये भाई साहब थैली वाले दूध से तो अच्छा ही होगा, क्योंकि वो जनसंख्या ये वाली चीज जानती है कि भाई मदर डेयरी का जो दूध है आज जो हमें पीने के लिए मिल रहा है, ये थैली आज की नहीं है, ये आठ दिन पहले का निकला हुआ दूध है भैंस से, गाय से, हमें आठ दिन के बाद पीने को मिल रहा है ये। तो अलग अलग प्रकार की बुद्धि, अलग अलग प्रकार के लोग। लेकिन अगर हम अपनी बात करें यहाँ पर, तो हमारे लिए जानने वाली बात यह है कि भाई एक बंदा है वो एक पर्टिकुलर प्राइस रख रहा है, लेकिन एक जो जनरल प्राइस लेवल है कि भाई आप इसके रेट पे बेचना चाह रहे हो, मैं इस रेट पे बेचना चाह रहा हूँ, आपके और मेरे में दो चार रुपए का अंतर हो सकता है सेम गुड को लेकर, कि अगर कोई आपकी दुकान से खरीदे आप तीन रुपए महंगा बेच रहे हो, मेरी दुकान से खरीदे दो रुपये सस्ता खरीद रहा हूँ, सस्ता बेच रहा हूँ मैं। बंदे के दिमाग में आएगा कि भाई साहब ये गुड़ आपको इस एरिया में मिल जाएगा, श्रेया इतने का बेचती है, दीपांक इतने का बेचता है, जनरल प्राइस लेवल इसका ये घूम रहा है इसका Economy में। बात समझ में आ गई? पक्का ना? और कोई एग्जाम्पल दूं क्या? ठीक है ठीक है, अरे नहीं, अरे वैसे ही पूछ रहा हूँ तो जब तक क्लियर नहीं है कोई कोई ये नई चीज है ना यार, बात ही है। अच्छा एक बात बताओ, इसको पढ़ के ज्यादा मजे आ रहे हैं या फिर Nitin Singhania का पहला चैप्टर ज्यादा मजेदार था? डिटेल में मिल रहा है ना कम से कम हमें पूरे का पूरा, उसने तो कितनी जल्दी जल्दी सब कुछ कवर करवा दिया। तो it explains how aggregates of the economy like national income, या वहां पर किसकी बात होती है? इंडिविजुअल इनकम की। एम्प्लॉयमेंट लेवल, वहां पर किसकी बात होती है? एक इंडिविजुअल रोज मतलब रोजगार है उसके जीवन में या फिर वो बेरोजगार है। इंडिविजुअल प्राइस, यहाँ Microeconomics में यहाँ पर बात होती है जनरल प्राइस लेवल की, वहां पर बात होती है कि इंडिविजुअल का पर Capital इनकम है, इनकम कितनी है, और यहाँ पर आप सारे इंडिविजुअल्स के पर Capital इनकम को अगर इंक्लूड करते हो तो आपको क्या पता लगेगा? रेट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ, ये डिटरमाइन होता है यहाँ पर। तो यहाँ पर इसने देखो कितने प्यारी तरीके से समझाया हुआ है। आपको पता ना National Income वाला जब मैं चैप्टर करवा रहा था, मैंने उसके अंदर बताया था, अगर आपने रिकॉर्डिंग देखी हो, कि सीबी सचदेवा इतनी गहराई में जाकर बात करता है कि आपको सारी चीजों में वो बोर कर देता है, मतलब बहुत ज्यादा, और लेकिन कंसेप्चुअल क्लैरिटी दे देता है। हाँ, ये सेम चीज उसमें के अंदर भी लिखी हुई थी। तो इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब क्या होता है? ऐसा नहीं है कि एक दिन आपको कहीं से पैसा आ गया, आपको अरे अरे मेरी तो इकोनॉमिक ग्रोथ हो गई, या देश में अगर एक दिन अगर पैसा बढ़ गया, पहली बात है यहाँ पर इंडिविजुअल का तो पैसा मायने रखता है, लेकिन सारे इंडिविजुअल्स का फिर वो बढ़ना चाहिए, ठीक है। एक चार पांच राज्य अमीर हो गए, बाकी सारे राज्य जो हैं वो बिहार जैसे मतलब गरीबी से जूझ रहे हैं, तो कोई फायदा नहीं है। या Economy के पास बहुत ज्यादा एकदम से कहीं पैसा आ गया, लेकिन बाद में जो है अगले बजट के अंदर वो फिर कोविड जैसी कोई लहर आई और पूरी की पूरी Economy थम गई, ऐसा नहीं होता।
इकोनॉमिक ग्रोथ का कंसेप्ट ये कहता है वो जो ग्रोथ है रियल National Income है या पर कैपिटा इनकम है वो बढ़नी चाहिए। अब आपके दिमाग में आया होगा श्रेया, अगर आप ध्यान से इसको, इसको देखो यार, इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर सर ये वाली बात क्यों हो रही है कि National Income ये तो चलो कंट्री बेसिस पे समझ में आती है, लेकिन पर कैपिटा इनकम तो सर इंडिविजुअल लेवल की होती है, तो यहाँ पर Microeconomics का एलिमेंट क्यों आ रहा है? वो इसलिए श्रेया because national income भी तो इसी से बनेगी, हर एक इंडिविजुअल की इनकम से। बूंद बूंद से सागर बनता है, तो यहां पर Economy का Economy की बूंद कौन है सागर को बनाने के लिए? इंडिविजुअल्स। हाँ, डिवाइड करके पर कैपिटा इनकम के, पर कैपिटा इनकम मतलब एक एक इंडिविजुअल की जितनी इनकम है, और वर्किंग की पॉपुलेशन कितनी होती है हमारे देश में? Fifteen to fifty nine years. ये कमाने वाली जनसंख्या है, और इसके इसके नीचे या इससे ऊपर जितने भी लोग हैं उसको हम क्या कहते हैं? लायबिलिटी, है ना, डिपेंडेंस है वो लायबिलिटी। लेकिन मैंने आपको बताया था लायबिलिटी वर्ड वैसे यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि भाई उन्होंने अगर जो इससे ऊपर है उन्होंने योगदान दिया अपने जीवन में तभी वो बैठे हैं घर पे, और इससे नीचे जितने वो निब्बे निब्बी हैं वो कुछ नहीं कर सकते अभी, वो इंस्टाग्राम चला सकते हैं बस, ठीक है। तो today every state claims to be a welfare state. अच्छा हाँ, एक और बात, एक और बात, economic growth means sustained increase, लगातार इंक्रीज होता रहना चाहिए रियल National Income के अंदर भी, और रियल National Income भी तभी बढ़ेगी जब पर कैपिटा इनकम बन रही है, क्योंकि आपको पता है ना National Income का अस्तित्व इंडिविजुअल की इनकम से ही होता है। और ये कैसे होना चाहिए, एक दो साल के लिए नहीं, over a long period of time. ये कीवर्ड है दूसरा, सॉरी मैं बताना भूल गया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड है। शॉर्ट टर्म के अंदर नहीं कि हफ्ते दो हफ्ते के लिए बढ़ गई, हमारे GDP के नंबर इतने हो गए, इस क्वार्टर में देखो ये रिजल्ट आया, उससे कुछ नहीं होगा। एक दो क्वार्टर से, एक दो साल से भी कुछ नहीं होगा, पांच साल से भी कुछ नहीं होगा। लॉन्ग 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 टर्म के अंदर वो चीज होनी चाहिए। तो राइटर आपको यहां पर बोल रहा है कि आज के समय में हर एक देश ये क्लेम करता है कि हम एक वेलफेयर स्टेट है, जहां पर हम लोग इकोनॉमिक ग्रोथ को सुनिश्चित करने की कोशिश करते हैं अपने देशवासियों के लिए along with social justice. Social justice मतलब क्या, हैव्स एंड have nots का फर्क नहीं होने देते, इनइक्वालिटीज को क्रिएट नहीं करने देते, सबका रोजगार सुनिश्चित करने की कोशिश करते हैं। अगर ऐसा है तो this requires making of policies at the level of whole economy. ये इंडिविजुअल लेवल पर तो वैसे ही नहीं करा जा सकता है, ये तो नेशनल लेवल पे ही करा जा सकता है, that is at the macro level. तो ऑल्टरनेटिवली सब्जेक्ट मैटर और scope of macroeconomics include theory of income and employment, किसकी? पूरे देशवासियों की। Theory of general price level, किसी भी गुड का पूरी कंट्री में, लेकिन this will this This price level will be compare to the other brands also. तभी तो हम पूरे देश को ले रहे हैं यहां पर, है कि नहीं? देखो आपको एक बात समझाता हूं मैं, मदर डेयरी या अमूल या कंट्री डिलाइट, डी एम एस का दूध, पतंजलि का दूध, कोई भी है, शायद वो एक हद से ज़्यादा रेट चार्ज नहीं कर सकता। इवन जो दूध वाला जो ग्वाला है वो भी नहीं कर सकता, तबेला जहाँ से दूध आ रहा है वो इसलिए नहीं कर सकता यार क्योंकि लोगों के पास ऑल्टरनेटिव चॉइसेस अवेलेबल होती हैं नेशनल लेवल पर। मदर डेयरी को कर लें तो अस्सी रुपए का दूध, भाई नहीं पीना कोई बात नहीं अमूल का पी लेंगे। ग्वाला कह रहा सौ रुपए का दूध नहीं चाहिए भाई, कोई बात नहीं पाउडर वाला दूध पी लेंगे, कोई टेंशन नहीं है। लोगों के पास क्योंकि इतनी अफोर्डेबिलिटी तो होनी चाहिए। अभी हमने पढ़ा ना Microeconomics में होता है भाई डिमांड और सप्लाई मिलकर एक प्राइस बनाते हैं गुड का। अब आप मान लो कि जब हम लोग Microeconomics की बात कर रहे हैं, सारे गुड्स को ले लो और सारे इंडिविजुअल की डिमांड्स को, सारे प्रोड्यूसर की सप्लाई को ले लो, तो एक जनरल प्राइस लेवल इमर्ज होकर नहीं आएगा? बताओ जरा। कंपनी वाले जो गाड़ियों के रेट रख रहे हैं, बाइक वाले जो बाइकों के रेट रख रहे हैं, साइकिल वाले जो साइकिल के रेट रख रहे हैं, कपड़े वाले जो कपड़ों के रेट रख रहे हैं, जूते वाले जो जूतों के रेट रख रहे हैं, वो एक पर्टिकुलर प्राइस लेवल पर है जो कि उनको लगता है मार्केट स्टडी के बाद कि लोगों की इतनी अफोर्डेबिलिटी पावर है, इतना लोग पे कर देंगे हमें, तभी तो वो रख रहे हैं। एक लाख के जूते अगर हम ले भी आए श्रेया, घर वाले उसी जूते से मारेंगे हमें कि बर्बादी देखो, ज्यादा ही इसको शौक चढ़े नवाब वाले। वो याद है आपको? तो आपको तो लाइव सुनाया था मैंने वो अट्ठाईस हजार का पोछा, ये हाँ पोछा अट्ठाईस हजार का वो इलेक्ट्रॉनिक वाला, मम्मी मम्मी लाइव सुनवाई थी मैंने आपको। <laughs> तो subject matter of microeconomics include theory of income and employment, theory of general price level, theory of economic growth and theory of distribution. ये वाली बात बस इंपॉर्टेंट है श्रेया, ट्रैप करने के लिए एग्जाम आप एग्जामिनर आपको यही देगा कि बताओ थ्योरी ऑफ प्राइस डिटर्मिनेशन, ठीक है, theory of factors of pricing, ये किसका पार्ट है, माइक्रो का मैक्रो का, या फिर चारों ऑप्शन दे दिए, इनमें से क्या चीज Microeconomics का पार्ट है, only one is correct, only two is correct, all are correct, none of the above are correct. अब तो ऐसे ही पूछता है। तो थ्योरी ऑफ यहां पर क्या था, Microeconomics का सब्जेक्ट मैटर क्या है, इंडिविजुअल की डिमांड यानी कि theory of consumer behaviour, individual की सप्लाई यानी कि theory of production, theory of supply, उसकी वजह से डिटरमाइन होगा प्राइस, और थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग यानी कि जो Factors Of Production जिन्होंने उस सामान को बनवाया उनके पास इंडिविजुअल लेवल पर पैसा कितना गया, Labour को रेंट कितना, सॉरी Land से रेंट कितना, Labour को वेजेस कितनी, Capital से इंटरेस्ट कितना, एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट कितना। यहां पर क्या है, theory of income and employment at the level of country as a whole, theory of general price level as at the level of country as a whole, theory of economic growth, economic growth तो कंट्री की होती है, इकोनॉमिक इंडिविजुअल की तो होती नहीं economic growth, and theory of distribution कि पूरी कंट्री में जो सामान जो प्रोड्यूस हुआ है वो बट कितना आ रहा है, किस किस एरिया तक जा रहा है, how many people, how many regions that is covering. समझ में आ रहा है श्रेया?
कंफ्यूजन तो नहीं है? थोड़ा सा देखो रीड करोगे एक बार के लिए हो जाएगा कवर, क्योंकि ये बस याद करना है आपको, ये चार ये चार कौन सा किसका पार्ट है। मतलब जो हमने बात नहीं करी थी, what to produce, how to produce and for whom to produce. आप कहोगे सर ये तो आपने बताया था कि Economics लेवल, ये तो ये तो माइक्रो लेवल का पार्ट होता है, लेकिन जब एक एक माइक्रो लेवल पे जो चीज प्रोड्यूस हो रही है वो पूरे देश में भी तो बटेगी, वो एज जाकर आगे चलकर एज एग्रीगेट भी तो बनेगी, तो लोगों को मिल कितना रहा है। जैसे मान लो बजट क्रिएट हुआ, सरकार ये बोल रही है इतना इतना हम लड़कियों को लैपटॉप देंगे, साइकिल देंगे, फोन देंगे पढ़ने के लिए, अरे तो वो डिस्ट्रीब्यूट कितना तक हुआ है, सबके वादे फुलफिल हो गए, सब तक वो पहुंच गया कि नहीं हो गया? मैक्रो लेवल पे वो चीज। अब अच्छा एक बात बताओ, चलो ये सारी बातें छोड़ो, सारी स्कीम छोड़ो, मनरेगा की बात कर लो। मनरेगा एक नेशनल लेवल की स्कीम है या फिर एम पी यू पी पंजाब की स्कीम है? नेशनल लेवल की स्कीम है ना। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ये सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर या ये जम्मू एंड कश्मीर गुजरात तक सीमित है या पूरे पैन इंडिया लेवल की स्कीम है ये national education policy? Right to education pan India. अब मुझे एक बात बताओ, अब समझ में आ रहा है कि डिस्ट्रीब्यूशन क्या सबको उसके लाभ मिल रहे हैं या फिर कुछ लोग वंचित भी रह गए उस स्कीम से? ये तो चीज मैक्रो लेवल पे जान सकते हैं ना हम लोग। इंडिविजुअल लेवल पे तो बंदा कहेगा कि हमारा रजिस्ट्रेशन हो गया, कल को इनका भी हो जाएगा। जैसे अभी क्या है, वो मैंने आपको बताया था ना, मैं मध्य प्रदेश में योजना चली थी जहां पर शिवराज सिंह चौहान की सरकार सारी औरतों को हजार रुपए पर महीना बांट रही है, वो बांट रही है, सारे लोगों को, औरतों को वो अभी मिल रहे हैं पैसे, मतलब हजार रुपए उनके खाते में आते रहेंगे आते रहेंगे हर महीने, आ भी रहे हैं। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी है, जब मुझे उनसे जानने को मिला, मैं भी याद है ना अभी कुछ महीने पहले ग्वालियर गया था, तब मैंने आपको वाली बात बताई थी कि हजार रुपए सबको मिल रहे हैं। लेकिन जब मेरी, अब देखो औरत तो औरत है ना, जब वादा कर रखा तो सारी औरतों को मिलने चाहिए, लेकिन हर दस में से तीन औरतें मुझे ये भी बोल रही थी कि हमने रजिस्ट्रेशन करवाया, सब कुछ करवाया, लेकिन हमारे खाते में नहीं आ रहे पैसे। बाकी सात औरतें बोली आ रहे हैं। डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो पा रहा ना मैक्रो लेवल पे फेयर तरीके से।
ये है कि ये है कि संजू और ये सब मिलते रहे तो हो सकता है।
अगर मैं मध्य प्रदेश को एक मैक्रो लेवल मान लूं कि मध्य प्रदेश की सरकार का ही वादा है, तो फिर वो इंदौर में हो पा रहा है, पता चला अच्छे से इंप्लीमेंट, देवास में नहीं हो पा रहा है, ग्वालियर में हो पा रहा है लेकिन भोपाल में नहीं हो पा रहा है, छतरपुर में हो पा रहा है लेकिन भिंड मुरैना में नहीं हो पा रहा है। समझ रहे हो? ये है डिस्ट्रीब्यूशन। उसके बाद what is the difference, समझ में आ गया ना? श्रेया फिर से कुछ समझाऊं, बता दो, फिर क्लियरली बता दो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। एक बार अच्छा, एक बार इन वर्ड्स को बता दो, चलो मैं आपसे पूछ लेता हूँ, थ्योरी ऑफ डिमांड समझाओ सर श्रेया मुझे जरा, इसमें माइक्रो में, Microeconomics में क्या होता है?
नहीं अगर तो
किस टाइप के प्रोडक्ट चाहिए कंज्यूमर को, वेरी गुड। अब कोई एग्जांपल देना जरा, आपको क्या चाहिए, मान लो कोई भी एक एग्जांपल तो आप क्या लेकर आओगे मार्केट से अगर आज आपको भेज दिया जाए मार्केट तो? दालचीनी मैं मैं ये लेकर आऊंगा, आप गारंटी दे सकते हो कि मुझे भी यही चाहिए? नहीं ना। तो यहां पर किसकी बात हो रही है, एक इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट की, है ना। कॉम्बिनेशन में बात हो रही है क्या दो तीन के पेयर की? नहीं। उसके बाद थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन क्या कहती है, थ्योरी ऑफ सप्लाई जो की है, ये किसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाता है? प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जांपल दो उसका, समझाओ ये वाली बात मुझे, क्या बनाना है। Very very good very good. तो आप उसका उतना प्राइस रखोगे, है ना। और आपको ये भी पता होगा, आप मार्केट को भी स्टडी करोगे, लोग मतलब जो राइवल फर्म्स हैं वो कितना कितने का बेच रहे हैं, क्या कर रहे हैं। वेरी वेरी गुड, ठीक है। थ्योरी ऑफ प्राइस डिटर्मिनेशन क्या कहता है, किस प्राइस पे बेचना है। Theory of factor pricing, factor pricing word निकला किससे? ठीक है ठीक है, वेरी गुड। उसके बाद हाँ ये वा, ये वाले बताओ, मैक्रो में theory of income and employment, किसकी इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट की बात हो रही है? ऑल इंडिया लेवल पे। Theory of general price level, ठीक है। जनरल प्राइस लेवल की एक और बात बताऊं, थोड़ा सा अगर फोकस करो, दिमाग पे जोर डालो, याद है मैंने आपको बताया था कि मान लो कि आपके पास अगर हजार रुपए हैं तो अमेरिका में आपके पास कितने गुड आ जाएंगे एज कम्पेयर टू इंडिया में कितने गुड आ जाएंगे, जिसको हम लोग क्या कहते हैं पी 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 पैरिटी, है ना, कि आपका बास्केट ऑफ गुड कितने का बन सकता है, तो वो वो भी तो जनरल प्राइस लेवल हुआ। या, यानी कि अगर आप मान लो कि एक पर्टिकुलर गुड को अगर मैं नेशनल नेशनल लेवल पे नहीं देख रहा हूँ, मतलब सॉरी एक पर्टिकुलर गुड, हाँ उसकी ब्रांड्स को अगर मैं नेशनल लेवल पे नहीं देख रहा हूँ, यहां से देखो दो चीजें आप कंक्लूड कर सकते हो। या तो सर मुझे मेरे को टूथपेस्ट लाना है, आप मुझसे कहोगे सर मुझे टूथपेस्ट लाना है, तो मेरे पास अलग अलग ब्रांड्स अवेलेबल है, पतंजलि अवेलेबल है, कोलगेट अवेलेबल है, पेप्सोडेंट अवेलेबल है, दंतकांति अवेलेबल है, कुछ भी अवेलेबल है, एक्सवाईजेड बहुत सारी ब्रांड्स अवेलेबल है। और कोलगेट के अंदर भी सौ तरीके की पेस्ट है, पेप्सोडेंट के अंदर भी चार तरीके के पेस्ट है, पतंजलि के अंदर भी पांच तरीके की पेस्ट है, ठीक है। ये तो हो गया जनरल प्राइस लेवल के पेस्ट टूथपेस्ट की रेंज कहां से कहां तक घूम रही है, ठीक है। अब लेकिन यहां पर क्या होता है, एक जनरल प्राइस लेवल यानी कि आपका बास्केट भी हो सकता है कि हाउ मतलब basket of goods that you are creating, समझ रहे हो कि मतलब मुझे हजार रुपए खर्च कर कर मेरा उसमें क्या टूथपेस्ट, चावल, चीनी, कपड़ा, जूते, मतलब जो नेसेसरी वाले आइटम्स है ये आ जाते हैं, और अगर आ जाते हैं तो कितने ग्राम कितने किलो आ जाते हैं, कितने आइटम आ जाते हैं। और अगर यही मैं अमेरिका में होता या अमेरिका में होती तो वहां हजार रुपए खर्च करके कितनी बास्केट क्रिएट हो रही होती। इससे यह पता लग जाता है कि लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कितना हाई है उस कंट्री में रहने वाले लोगों का, राइट। और इन्फ्लेशन और इन्फ्लेशन की दरें कितनी है, महंगी चीजें सस्ती कितनी चीजें कितनी है।
जैसे सब्जी तो सब्जी होती है श्रेया, अब जरूरी है कि एप्पल के ऊपर स्टिकर लगाओ तभी वो ब्रांडेड एप्पल है, और ब्रांडेड एप्पल है भी तो उसको करके मतलब कुछ ज्यादा न्यूट्रिशन मिल जाएगा आपको। इसलिए लोग सस्ती सब्जियां खरीदने के लिए क्या करते हैं, जब मार्केट शनि बाजार, मंगल बाजार, बुध बाजार जब खत्म होने वाला होता है तो रात को जाते हैं सब्जियां खरीदने, सस्ती से सस्ती। अब औरतों में या किसी भी मर्दों में परख होती है जो सब्जी खुद बनाते हैं डेली, कि भाई हम कोई बात नहीं, एंड का अगर बच भी गया तो हम वो ला, ले, ले आएंगे, लेकिन हम यहाँ पर अब सेलर का फायदा उठाएंगे। क्या फायदा उठाएंगे? उसको तो घर जाना है और पूरा ठेला खाली करके जाना है, तो वो इस टाइम पर बार्गेनिंग करने के लिए बहुत अच्छे से मान जाएगा एज कंपेयर टू शाम को सात या आठ बजे जाता है अगर उससे बार्गेनिंग करवाने तो, तब नहीं मानता जब मार्केट भरी हुई थी खचाखच। अब उसको खाली करके जाना है क्योंकि कल तक की सुबह सड़ जाएंगी और हमारे घर पे कल सुबह इसकी सब्जी बननी है, उसके लिए तो खराब हो जाएगा, वो कल शाम को दोबारा नहीं बेच पाएगा। ठीक है, theory of general price level, theory of अच्छा और theory of economic growth, individual की ग्रोथ तो इंडिविजुअल की ग्रोथ को तो वैसे भी इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं कहते हैं। Very good very good. और और वो चीज डिटरमाइन किससे होती है, National Income या इकोनॉमिक ग्रोथ? नहीं नहीं किससे, नहीं नहीं, National Income डिटरमाइन एक्चुअली किससे होती है, खुद अपने आप में, पर कैपिटा इनकम से। एक एक बंदे की इनकम कितनी है वो जाकर बनेगी National Income, उनके मेथड्स है ना। And theory of distribution, target audience क्या क्या, तो उसी की बेसिस पर हमें डिसाइड करते हैं कि नेशनल लेवल पे चीजें क्रिएट क्या होंगी, क्या बन रहा है। Very good. अगर अगर किस अगर सरकार का टारगेट ये है कि किसानों लोगों की हेल्प करनी है तो क्या बनेगा? Fertilizer, pesticides, weedicides, grains, H Y V variety of seeds. Very good, बढ़िया। उसके बाद difference between micro and macro economics. Microeconomics is the study of behaviour of the individual economic units of an economy, जबकि Macroeconomics जो है it is the study of economy in its totality as a whole, aggregate के अंदर। तो इसका बेसिस क्या है? सबसे पहले स्टडी किसकी होती है? यहां पर हम लोग इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स को स्टडी करते हैं, यहां पर हम लोग Economy का एज अ होल स्टडी करते हैं, उसके ब्रॉड इकोनॉमिक एग्रीगेट्स को जानते हैं यहां पर हम लोग। तो Microeconomics के अंदर हम लोग बात करते हैं Economy की, लाइक कंज्यूमर, फर्म या एक कमोडिटी का प्राइस, जबकि मैक्रो के अंदर एग्रीगेट्स की बात करते हैं National Income की या फिर अनएम्प्लॉयमेंट की, बेरोजगारी की, पूरे देश के लेवल पर। सेंट्रल प्रॉब्लम्स क्या है Microeconomics की? Price determination and allocation of resources. ठीक है, यहां पर Microeconomics की determination of national level and employment. It deals with problem of choice and scarcity at individual level. Macroeconomics it deals with the choice and scarcity at the level of economy as a whole. ठीक है, उसके बाद it analyzes How the equilibrium in case of a consumer a producer is attained. अच्छा, यहाँ पर इक्विलिब्रियम क्या है पहले बता देता हूँ एक बारी। It is concerned with the determination of economy's equilibrium with the level of income, employment and output. Equilibrium मतलब क्या है श्रेया? यहाँ पर इंडिविजुअल लेवल पर जितना एक डिमांड क्रिएट हो रही है एक इंडिविजुअल की, उतनी सप्लाई क्रिएट हो। भाई खरीदने वाला जिस रेट पे खरीदना चाह रहा है, बेचने वाला भी उस रेट पर बेचने को तैयार हो, तभी तो जाकर इक्विलिब्रियम क्रिएट होगा, है ना। और यहां पर इक्विलिब्रियम कैसे क्रिएट होगा? जैसे एक एक एंगल को उठा लो इनकम के बेसिस पर, भाई आपकी जितनी इनकम है बाजार में उतने के ही गुड अगर अवेलेबल हो तभी तो आपके इनकम का फायदा उतना, वरना तो आपको ये लगेगा आपकी इनकम जो है वो इतनी पर्याप्त है ही नहीं कि आप गुड ला सकते हो बाजार से खरीद के, राइट। अगर आप एम्प्लॉयमेंट की बात करो तो जितने लोग देश के अंदर पूरे के, क्योंकि ये नेशनल लेवल की बात हो रही है ना, जितने लोग देश में बेरोजगार है उसके हिसाब से नौकरियां भी तो क्रिएट होनी चाहिए, तभी तो इक्विलिब्रियम क्रिएट होगा, वैकेंसी उतनी आनी भी तो चाहिए। एंड आउटपुट, आउटपुट मतलब लोगों की डिमांड बहुत ज्यादा है, सप्लायर की साइड से उतना गुड प्रोड्यूस हो तो कम से कम देश के अंदर। एक भी दिन अगर आप अभी टमाटर का केस देख लो, टमाटर की सप्लाई कम हो गई थी, प्राइस शूट कर गए थे कि नहीं कर गए थे? दो सौ रुपए के टमाटर, लोग अमचूर डाल डाल के सब्जियां बना रहे थे। टूल्स, यहां पर क्या tools? Demand and supply of a particular commodity और फैक्टर। लेकिन यहां पर बात होती है पूरी Economy के लेवल पर aggregate demand and aggregate supply, जिसको हम लोग शॉर्ट में क्या कहते हैं, मैंने Macroeconomics में बताया भी था, एडी और एएस। इनका जो मर्जिंग पॉइंट होता है, अच्छा मुझे बताओ डिमांड और सप्लाई का जो मर्जिंग पॉइंट होता है डी और एस का, वो क्या होगा? इक्विलिब्रियम। एडी और एएस का जो मर्जिंग पॉइंट होगा वो क्या होगा? Again equilibrium. और इक्विलिब्रियम में कैसी कंडीशन होती है जहां पर you are in a state of satisfaction, आपको कोई गिल्ट नहीं, अरे यार इतने पैसे लग गए इस गुड़ को लाने में, इतना पैसे की खर्ची हो गई, कोई टेंशन नहीं है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट लेक्चर के अंदर श्रेया हम लोग बात करेंगे कि what is positive economics, what is normative economics. ठीक है, इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.